मित्रों, आजे हिंदी नी एक बाउज लोकप्रिय नुमल कथा विशे वाद करेशा, अपड़े हम्मेशा अधागाउं के पच्छी, तमस के महाभोज के जिन्दगी नामा ने इवदी क्लासिक विशेज वाद करिया छिये, क्यारे लोकप्रिय ने पन स्पर्शी लेव जुए के ए लोकप्रिय शा माटे थाई, अने क्लासिक बनता एने कोणे अटकावी, एना काया एवा पासा आता, जेना कारणे ए प्रशिष्ट क्रुती न वनी शकी, पन लोकप्रिय पुष्कल से, तो एवी एक बाउज जानी ती नुबल कथा, एना समय मा बाउज वंचाई, भग बगवत्य कुमार शर्माधी टीवाई गया ओए, पान बगवति कुमार वर्मा, भगवत्य चर्ण, कुमार नैं, बगवति चर्ण वर्मा, एमनी चित्र लेखा, उगणी सोने चोंतरीस मा लखाएली आ नमल कथा, जो आजे है छपाईशे, अने मं चायाईशे, चिना पर थ आनि एमाई जे बीजी मेना कुमारी वाले यती है तो आपने गीतों पुन मोडे बदा मन रे तो का है ना धीर धरे, जोगी मत जा, आ बधा गीतों ना कारणे पुन ए फिलम बहुत चाले ली, पहली चित्रलेखा इटली नोती चाली जितली बीजी चाले, तो आ लेख के चित् सिवाई बीजी साथ नवल कथा रखी चेवी के टेडे में रास्ते आखिरी दाव अपने खिलों ने बुले विसरे चित्र वह फिर नहीं आई सामर्थ और सीमा ठके पां रेखा सीधी सची बाते सब ही नचावत राम गोसाई प्रश्न और मरीचिका चोंतरीस मां चित्रलेखा लखाए अने प्रश्न और मरीचिका ओगणी सोने तौंतेर मां लखाए अठला लामबा पट पर सतत नवल कथा वो आपता रेनार आ सर्जक छताए मने अने तमने एकद नवल कथा थी परिचीत छे हिंदी बनता आशे एकदाच भगवती चरण वर्मानी बिजी कोई वांता आशे पण बाकी ना अन्य भाषी वो मारा जिवा तो चित्रलेखा वाँची रज हम्मेशा पुर्णवीरा मुकत आवई शे पण चित्रलेखा तो वांचे अच्छे एनू कारण छे एनू नाम एना विशे नी चर्चाओ अने एनी अंदर ठलवाएली फिलसुफी वाच को ए चित्रलेखा जिके मियाद राखी मारी जें एवो एक प्रश्न थाए अतीशे लोक प्रिय थे एटले के मचेना प्रजी फिल्मों बनी एटले 1934 मा लखायली चित्रलेखा पर थी केदार शर्मा ओगनी सोने 42 मा चित्रलेखा बनावे अने फरी केदार शर्मा ज फरी थी वीजा कलाकारोने लहीने अशोक कुमार प्रदिप अने मिना कुमारी अशोक कुमार तपस्वी शे प्रदिप बीजगुप्त नू पात्र तो एवीजी वार आफिल्म बनावे जीवन अने प्रेम पाप अने पुण्य एणी फिल्सुफी विशे लखायली चित्रलेखा न लेखक चित्रलेखा लखता पेला वकील तरीके हमेर पुर्मा काम करता आता चित्रलेखा एटली हदे लोकप्रिय थाई के पच्छी थी वर्मा जी वकीलात चोड़ी अने फूल्ल टाइम लेखक थाई चित्रलेखा पर मारा जिमन एक प्रश्न थाई जिने आनातोला फ्रांस नी थाईस वांची होई जी अडारसों ने नेवुमा लखायली अडारसों नेवुमा लखायली आनातोला फ्रांस नी थाईस नवल कथा नो चित्रलेखा पर प्रभाव खरों भगवती चरण वर्मा नोंदे चे चित्रलेखा लखवा पाच्छल एक मजेदार कहानी चे मारा परम मित्र पंडित बाल कृष्ण शर्मा ए आनातोला फ्रांस नी थाईस ना बहु वखाण करया है था मैं थाईस वांची मने नवल कथा बहुज गमी एवात्ता मात्ता खबर नहीं कैम पण मारो अहंकार औने आत्मविश्वास एटली हदे जागी उठया के मैं विचारू के आवी कृती तो हूँ पन लखी शको एना जेवी नवल कथा लखवाना संकल्प साथे मैं चित्र लेखा लखवानों आरंब कर्यो जो के जे लोकोई मारी जिम थाईस औने चित्र लेखा बन्ने नवल कथा वांची शे ये जोई शके छे के बीजगुप्तनों पात्र अने परिस्थितिने सर्वोपरी मानवावली वाद आ बन्ने भगवती चरण वर्वाना पोती का आविशकार छे थाईस मां त्रिकोण नथी नाइक नाइक आमेद छे थाईस नी अंदर एक सीधी साधी वाद प्रतिपादी थाई छे एवाद आछे के ओ सहज ओ कुदरती निवरुत्ती मार्ग पर सहज कुदरती एवा प्रवरुत्ती मार्ग नो विजए बगवती चरण वर्मा चित्र लेखामा परिस्थिती ने वदारे पड़तु महत्व आपे छे आम जो ये तो लेखक नो परिस्थिती वाद भारत देश ना नियती वाद करता बहुँ जुदो नथी लागतो परिस्थिती नी सामे मानस जाने के कई जिन्न थी एह हदे वर्म परिस्थिती ने महत्व आपे छे मानस नी इच्छा शक्ती मानस ना कर्म एनो परिश्रम वगेरे जाने के कश्षुज महत्व नो नथी परिस्थिती नी सामे एटली हदे एवने परिस्थिती ने अई महत्व आयकू छे तुल्नात्पक साहित्यना पेपर मा अपड़े त्यां हम्मेशा आनी जोडे सिद्धाथ मकुवामा आवेशे जे खोटोची अर्कीकत आनी साथे जो तुल्ना करवी होई तो थाइस नी थाइशक्के आम छे बिजागवाश्णा नी थाइशक्के आम नथी नवलकथाना आरंबेद महाप्रभू रत्नामबरना शिश्य श्वेताहकना मनमा एक प्रश्ण थाओ के पाप शुम छे आना जवाब मा आखी नवलकथा विस्तरेश गुरुनु मानुग छे के आ प्रश्णनों जवाब उपासना के अध्यनती नहीं पाण जिवनना संसारना अनुबवो माथी ज मले गुरुपोताना बन्ने शिश्य श्वेताहक अने विशाल देवने नगरनी बे व्यक्ति पासे मोकले छे श्वेताहकने ए बोगी बीज गुप्त पासे अने विशाल देवने ए योगी कुमार गिरी पासे मोकले छे ब्राम्वन विशाल देवने आम पन ध्यान अने आराधना माटे प्रेम छे एटले ए योगी कुमारगीरी पांसे जाई ते योग्या छे जरे क्षत्रिय श्वेतांक ने संसार ना भोगविलास गमे छे अने एटले भोगविलास भोगवता बीजगुप्त पांसे ए जाई ए पण योग्या छे बन्ने ये एक वर्ष बीजगुप्त अने कुमारगीरी साथे रेवानू छे अने पच्छी गुरुने मलीने केवानू छे के पाप एटले शून गुरु ये बन्नेने मोकलता पहला चेत्वेला छे कि अनुभव मेलवा मां पोते एमा वई न निकले एमा डूबी न जाए एनुद्यान राखवानू छे गुरु ये बन्नेने मोकलता पहला आ बन्ने महानू भव विशे एमने जे वात करी एमा हकिकते आपन ने उलागे एक कलम ना एकक जाटके लेखके कुमार गिरी और भीज गुप्त बेवुना पात्रालेखन करी दिदा हवे आपने एमना विशे कशु ताराव वानू रेतो नथी जे पात्रालेखन थाओ ए ब्रह्माने आ पात्रो वर्त एवज थाशे आ मुन्शी स्ट्राइल छे कुमार गिरी योगी छे एनुदावो छे के एमने संसार नी समस्त वासनावो पर विजैई मेलवीली दो छे एपन जानी लिदू छे एमनामा तेज अने प्रताप छे शारिरिक ताकात छे आत्मिक बॉल छे एमने ममत्वने वशिभूत करेलू छे योवन अने त्यागे मली ने एमनामा एक अलोकिक शक्ती पेदा करी छे संसार उसका साधन है और स्वर्ग उसका लक्ष विशाल देव वही कुमार गिरी तुम्हारा गुरू होगा गुरू श्वेतांक ने कहे छे बीजगुप्त भोगी छे इना रदैमा उमंग छे अने आँखों मा मादक तानी लालाश छे रत्न जडीत मदिरा पात्रों मा एनू सुख समायलू छे अईश्वर एनी बीजगुप्त ने जराय खोट नथी इना रदैमा संसार नी समस्त वासनाओनो निवास छे एने इश्वर पर विश्वास नथी कदाच एने क्यारे इश्वर विशे विचायरू पन नहीं होई स्वर्ग के नर्क कश्चा विशे एने कशी चीनता नथी आमोध और प्रमोध ही उसके जीवन का साधन है और लक्ष भी उसी बीजगुप्त का तुमें सेवक बनना स्विकार है आब अन्ने विशे सगलू कई देता लेखक चित्र लेखा विशे पन बदूच कई देशे एनो पात्र पन आपड़े मनमा कल्पवानू रेतू नथी त्रणे पात्रों में समवाधों के कार्य द्वारा पात्र प्रगट थाए एवो कोई अवकाश लेखक छोड़ता नथी चित्र लेखा नर्तकी हती भुद्काल मा एब्राम्मन विद्वा हती कृष्णा दित्यना प्रेम्मा पड़ी सगर्वा थाई एटले समाजनी ठोकरों अने अपमानों वेठवाना थाया कृष्णा दित्योंने बालकना मृत्यु पची एने आश्रो आपनार नर्तकी है एने नर्त्यनी ताली मापेली राज नर्तकी थाया पची पाटली पुतर नी प्रजा चित्र लेखा ना पगमा अलोर्ट थी हती सत्ता धीश सामन्तो सर्दारो के धन कुबेरो एना प्रेम मा पागल हता पण चित्र लेखा कोई इन्मे वाव न आपती नर्त्य जोवा आवेला बीज गुप्त ना चहरामा एने एना पूर्व प्रेमी कृष्णा दित्यनों चहरों देखायी छे नर्त्य पूरू थाया पच्छी बीज गुप्त इने मालवा माटे पूछे छे पंचित्र लेखानों जवाब स्पष्ट छे मैं केवल समुदाई के सामने आती हूँ व्यक्ति का मेरे जीवन से कोई संबंध नहीं है गडिकवार माटे निराष्ट जवलों बीज गुप्त वर्ती दलील करे छे व्यक्ति से हीतों समुदाई होता है बनता है तो पची आवो भेद शा माटे बीज गुप्त तो प्रश्ण मुकीने जतो रहो पंचित्र लेखाना रदैमा एक खडबलाट करतो गव 200 वित्वा साथे एना हैयानों खडबलाट वदतोग आघरे चित्र लेखा बीज गुप्त ने एक पत्तर लखे छे ए लखे छे चित्र लेखाना जिवन माँ एक व्यक्ति आविश रके छे अने ए व्यक्ति बीज गुप्त छे रतनामर श्वेतांक ने जारे बीज गुप्त ने त्या मुकुवा जाई छे त्यारे चित्र लेखा पन त्या हाजर रती रतनामर पोताना एक वखतना शिष्य बीज गुप्त ने नवा शिष्य श्वेतांक नी सौपणी करता कहे छे आतारो गुरु भाई छे इने पाप शूँ छे ए समझवा तने सौपू छो इबुर करे तो ख्षमा करजे गुरु श्वेतांक ने कहे छे अच्छा और बुरा ये तुमारे सामने आएगा पर इस कसोटी पर ध्यान रखना की अच्छी वस्तु वही है जो तुमारे वास्ते अच्छी होने के साथ दूसरों के वास्ते भी अच्छी हूँ पहली राते बीज गुप्तना कहवा थी श्वेतांक चित्रलेखाने इना गरे भुपवा जाई छे कस्छू वायवी लागे एवा गुण वर्तन द्वारा लेखक कुमारगिरी ने योगी सावित करेचे कुमारगिरी ने वर्तनमा मने कोई जंग्या ए योगी छे यूँ नवल कथा मातो नथी मालतू कश्चे कुमार्गिरी ये वासनावने तप वडे दबावी दिदी हती ए सुखी हतो कारणके एनी सामे इच्छावनों कोई संसार हतो ज नहीं एटले अधूरी इच्छावनों कोई परितार पण एना माटे नो हतो एना जीवननी औ कर्मनता पर गिनान अने वीचार मूं आवरण हतो रतनामबर विशाल देवने सौपता कुमार्गिरी ने कहे छे आ पाक शूँ छे ते जानवा आवेलो छे कुमार्गिरी हसी ने जवाब आपे छे पाक शूँ छे ये तो अनुभवधीच खबर पड़े पण मारी साथे रईने तने पाक नो अनुभवध थशे नहीं थाई नहीं शक्ये काराण मेरा क्षेत्र है सैयम और नियम और पाक उनसे हम्मेशा दूर रहता है पण गुरु ये कहू एटले कुमार्गिरी विशाल देवनों स्विकार करे छे एवू कईने स्विकार करे छे के मैं तुमें पुन्यका रूप दिखला दूंगा और पुन्यकों जानकर तुम पाप का पता लगा सको कुमार गिरी नी वाद थी एना गुरु रत्नाम्बर मनोमन हसे शे गुरु छे जाने चे शिश्य नी मरिया दाओ पन शिश्य बयानक अहम वालों अने दंबी शे रत्नाम्बर ना गया पच्छी कुमार गिरी विशाल देव ने प्रश्न पूछे शे वासना क्या है विशाल देव नो जवाब चे वासना इच्छाओ का दूसरा नाम है कुमार गिरी कहे चे वासना पाप है वासनाओं से प्रेरित होकर मनुष्य इश्वरिय नियमों का उलंगन करता है और उनमें डूब कर मनुष्य अपने को अपने रचीता ब्रह्म को बूल जाता है इसलिए वासना त्याज्य है विशाल देव मेरा शिश्य होकर तुम्हे जो पहला काम करना पड़ेगा वह ये होगा कि तुम वासनाओं से हम्मेशा दूर रहाए वासनाओं को त्याद कर अपने मन को तुम्हे शुद्ध करना होकर विशाल देव हातों पाड़े छे पड़े सामों प्रश्न पण पूछे शे वासनाओं का हनन क्या जीवन के सिद्धानतों के प्रतिकुल नहीं है कुमार्गिरी ना जवाब मां वाचक ने नरो अहंकार टपक्तो देखा शे ए विशाल देवने ब्रह्मा पडेला गुरुनों शिष्य कहे त्यारे आपनने नवाई लागे कारण के ए पोते पन आचार्य रतनांबर नों शिष्य चे अने पोताना गुरु माटे आउके चे वासनाना त्यागनी वाद करतो गुमार गिरी पच्छी थी पोतेज वासनानों दास थाई जाई चे 25 वर्षनी उमरे श्वेतांके दर्शनों तथा स्मृति ग्रंथोंनों अब्यास करे लिदेरों चे काव्यमा एने प्रेमना बर्णनों वाँचेला पण हजी ए स्त्रीने ओड़खतो नों तो थाई यवणनी मादकता विशे हजू श्वेतांक अजांची पण हवे लगबग रोज एने चित्र लेखाने बीजगुप्तना आवास परती एना घरे पहुचाण भी पड़ती सारना प्रवाहमा बस वही रहो हतों चित्र लेखा एने कहे छे श्वेतांक तुम भूल करते हो जिसे तुम साधना कहते हो वह आत्मा का हनन है मादक ता जीवन का प्रधान अंग है चित्र लेखा श्वेतांक ने स्पष्ट शब्दों मां चेत वेशे हुँ दुनिया मां मात्र एक कज पुरुष औने बीजगुप्तने चाहुचो इटले मारी कल्पना पण तु न करीश नवाई ये छे के श्वेतांक एक वार चित्र लेखाने चाही ने पच्छी थी यशोधराने चाही ने बब्बे वार बीजगुप्तना रस्तामा आवे छे पहली वक्ते उदार मने बीजगुप्ते ने माफ करे छे पहली बूल वक्ते श्वेतांके बीजगुप्तनी माफी माँगिये थी पड़ बीजगुप्तनो जवाब हतो ते बूल करीज नथी पच्छी माफी शानी अपराज कर्म में होता है विचार में नहीं चित मातों लोको कही गोड़ा खेलोता हुई शे बीजगुप्तनो चरीत्र तमने आखी नवल कधामा मूठी उचे रूल आगे चराय अविश्वास वगर ए श्वेतांकने चित्रलेखाने मुकवा जवा कहे छे एनने चित्रलेखा पर अगाध विश्वास छे पन चित्रलेखा कुमार गिरीना कहवा मात्र थी बीजगुप्त प्रत्य आशंकी थाई छे पछी थी चे रीते वादचित के वर्तन थी आपने बीजगुप्तना पात्र विशे आकलान करी शक्ये छिए एवी तक आपने कुमार गिरीना पात्र माटे मौलती नथी वाचक तरी मोटे भागे सर्जगत बदू कहता रेशे कुमार गिरी के तर्क अकाट्य थे एवी एच के एक सांजे मौडे थी कोई ए कुमार गिरीना आश्रम मां आश्रई मांगो कुमार गिरी ये जवाब आपो मेरी कुटी प्रत्य गुले हुए प्राणी के लिए खुल्ली है आश्रई मांगनार एक स्त्री छे ए जोई ने कुमार गिरी चौकी उठे छे ए एनी साथे ना पुरुष ने कई दे छे आ संसार छोड़ी चुकेला योगी नी कुटीर छे अहीं स्त्री आवनार पुरुष ना माथानों होई एवो जवाब आपे छे इंद्रिय जीत योगी ने पुरुष साथे आवेली स्त्री ने एक राद आश्रे आपवामा संकोच थशे ए मने नोंती खबर जराकवार तो कुमार गिरी कापो तो लोई न निकले एवा थाई गया पड़ पच्छी तरत कहे छे में एक स्त्री ने आश्रे देवामा संकोच करे लो एनू काराण एटलूज के स्त्री अंधकार है स्त्री मोह है माया है वासना है ग्नान के आलोक मैं संसार में स्त्री का कोई स्थान ही नहीं है पण तोई तमें आतीथी छो, तमारू आतीथ्य करू ए मारू कर्तव्य छे अत्यार सुधी मुंगी उभी रहली स्त्री हवे कुमार गिरी ने मस्तक नमावी ने कहे छे प्रकाश पर लुब्ध पतंग को अंधकार का प्रणाव है अने वाक्य तीर नी जेम विंदी नाखे एवु हतु पण स्वार संगीत ना परियाय जिवू सवंदर्य आख माणी न शकाय एवू कुमार गिरी बेलकुल स्तब्ध रही जायी छे एमने जिन्दिगी मां कदी आटली सुन्दर स्त्री जोई नोती पुरुष बिजगुप्त हतो अनेस्तरी चित्रलेखा आती कुमार गिरी नी दृस्टी ये चित्रलेखा तो खोटा मार्गे निकड़ी गएली व्यक्ती छे पंचित्रलेखा नो जवाब छे प्रत्यक मनुष्य अपने को ठीक मार्ग पर समझता है और उसके मत अनुसार दुसरे सिद्धान्त पर विश्वास करने वाला व्यक्ती गलत मार्ग पर है लेखक प्रत्यक्षाजरी पुरावी आ बंचेना मुकाबलानी तूलना करे जे आ करांती अने शांती नो मुकाबल होतो आ जीवन अने मुक्ती वच्चे हरीफाई हती बंचेनी आख एक वार मली अने वासना तपस्या के सामने काप उठी आ नवलकथामा एक लूब दू आरोपी छे लेखक द्वारा के वाचक तरीके के टली वार एक नी एक फरियाद कर्वी में तो वोदो ठाकी गई फरियाद करता करता पना आनवलकथामा चित्रलेखानी दलीलोथी कुमारगीरी विचारे छे कि आस्त्री सुन्दर पण छे औने विदूशी पण छे एनमा विचार शक्ती पण हती औने प्रतिमाशाली पण हती कुमारगीरी सुखनी व्याख्या करे छे पन्चित्रलेखा सामी दलील करे छे कुमारगीरी अत्यंद भारेखं भाशामा माया, ब्रह्म, संसारनी जाल वगेरी निवात करे छे बन्ने नी अंदर ब्रह्ममत्व छे ये वी चित्र लेखानी दलील नो स्विकार करी योगी बेद क्या छे, ते समझावता कहे छे तुम भी ब्रह्म का अंश हो, और में भी ब्रह्म का अंश हो बेद केवल इतना है कि तुम माया मिश्रित ब्रह्म हो, और में माया को छोड चुका हूँ दलीलों पर पड़दो पार्ता कुमार गिरी कई देचे तर्क का कोई अंत होता नहीं है सत्य अनुभवकी चीजे परत्वा दलील बाजी मां बन्ने एक में तरफ आकर्शाया योगी ने चित्रलेखाना ग्णाने आकर्शो तो चित्रलेखाये योगी मां संदर्य जोलो बेज गुप्त ने द्रास्को पड़ियो ए चित्रलेखाने कहे पण छे आपना बन्ने पर दुखना वादल गेराई रया होई एव मने लागे छे चित्रलेखा एक जराहक वार्क्षान पूर्ती ओजपाई जाई शे पण तरतज बीज गुप्त ने आश्वासन आपता ये कहे छे अन्ने कुमार गिरिन्या नकारात्मक पासा गणावता ये कहे छे प्रियतम संसार में कोई भी व्यक्ती हम दोनों के बीच में नहीं आ सकता आउ कहती चित्रलेखाए बीज गुप्त ने ब्रह्मा ना क्यो पड़ पोतानी जात ने एना समझावी शकी एक कुमार गिरी थी आकर्शाई चुकी हती राज दर्बार मा थती तात्विक चर्चा मा चानक्यनी सामे कुमार गिरी शे चानक्यनी दलिलो तर्क अकाट्य शे त रात मा समाझ द्वारा निर्मी थे अन्या वादसाची शे वाद विवाद मा चंदर्गुप्त चानक्यने हरेला औने कुमार गिरी ने अफ राजे जाहेर करेश परन्तु चित्रलेखा कुमार गिरी ने बे-चार सवाल मा ज परास्त करीदेश चानक्यनी जीतनों मुकुट ह अवे चित्रलेखाने बहरावे छे, आर्थी अपमानिक थयल कुमारगीरी अजम्प छे, एक स्त्री अने एक सामान्य नर्तकीना हाथे पराजीत थव पड़ियो एनो एने वधारे चचराट छे, वड़ी एने विजैनो मुकुट पोताना माथा पर मुक्यो एना थी कुमारगी पोताने लायक न थी, पन कुमारगीरी ने लायक छे, उका यने कुमारगीरी ना मस्तक पर मुक्येलो, पन आश्रम मा जे कुमारगीरी ना जमीन पर मुक्य जै छे, आवी चड़ेली चित्रलेखा, ए मुकट फरी थी, यमना मस्तक पर मुक्य ने कह छे, तमने पराजीत करव मारा माटे अशक्य छे, मारा मा एवी ख्षम्ता के शक्ती छेजने, सवंदर्य थी अंजायला योगी ने चित्रलेखा कहे छे, हुँ तो विजीत हैला पांसे दिक्षित थवा माटे आवेली छो, स्तब्ध थेगेला योगी साधना मार्गनी मुश्केली हो थी, एने अवगत क तरावी ने डरावे छे, पन्चित्रलेखाय बद्धा माटे तैयार छे, चित्रलेखाना सवंदर्य थी गवायर कुमार गिरी समई मागे छे, एने डर छे के चित्रलेखाना कुतर्कमा पोते फसाई न जाए, पन्चित्रलेखाय ने जवाब आपता कहे छे, स्त्री अंदका नहीं है, स्त्री शक्ति है, वह स्रुष्टी है, यदि उसे संचालित करने वाला व्यक्ति योग्य है, लेकिन स्त्री विनाश है, यदि उसे संचालित करने वाला अयोग्य है, इसलिए जो मनुष्य स्त्री से भई खाता है, वह या तो अयोग्य है, या तो कायर है, जो कि आप चित्रलेखान आवाजनों संगीत एमना कानमा गोंचतु भतु। एना सवंदर्यनी आवा एमनी नजर सामेथी खस्ती नौती। ए चित्रलेखाने पाची बोलावेशे। एना सवंदर्यने शुरूंगारने एक दारा जोती वक्ते एमने इच्छानों अनुभव करो। मारा मार्गिती विजलित थे रहो चूं। हिम्मत एक्ठी करी ये चित्रलेखाने कई देशे। मैं तुमको दिक्षा देने में और समर्थ हूं। और समर्थ ही नहीं। वरन ये काम मेरे लिए असंभव है। तुम्हें दिक्षा देने का अर्थ होगा। शायद तुमसे अर्षित होना और उसके लिए में कटै तैयार नहीं। चित्रलेखा पोतानी निराशा, हताशा, प्रगट करता कहें छे। तदाच मारो औने तमारो साथ और सम्भव छे। मेरा क्षित्र है वासना और तुम्हारा क्षित्र है साधना। चित्रलेखानों कुमार्गिरी प्र उमार गिरी पर क्याम ओवारी गई, तुम मेरे आराध्य देव हो केवा सुधी पगे पड़ी चरणरज लेवा सुधी ये क्याम गई, मारी जिंदगी मां एकच पुरुषने स्थान छे अने ते बीज गुप्त देशे, एवु कहना चित्र लेखानू वर्तन आपनने बिलकु ते वालू लागतू नथी, वाई दिस नोवेल इस पॉपिलर और नोट क्लासिक एनू कारणा आचे, कंसिस्टनसी अब दे क्यारेक्टर नथी, वारे वारे लेखक वच्चे आयवाशे, वोताने अभीप्रेद फिलसुफी डौलताज रयाशे, एटले आकृती लोगप्रि जो अचानक विशाल देव न आवी चड़े होत बेव नी वादची तमा तोकदाच बेव वही नीकड़े होत एवी शक्यतापण छे श्वेतांक चित्रलेखा ना विज़ेई दी खुश हतो, पड़े जिकुप तेने कहे चे, जीसे तुम चित्रलेखा की विज़ेई समत्ते हो, वह उसकी भवव बड़ी पराज्य है चित्रलेखा और कुमारगिरी, कोई भी विज़ेई नहीं है, दोनू पराजीत हुए है तारे खरेकर जानू होई, चित्रलेखा नू मन तो तुँ एने अभिनदन आब श्वेतांक चित्रलेखा ना बवन पर जई एनी राह जुए छे अर्दी रात विती गया पछी चित्रलेखा आवे छे अभिनदन ती राजी थावने बडले दुखी थाए छे कोई ने न केवानी शर्ते चित्रलेखा श्वेतांक ने पोताना मननी वाद कहे छे मेरी आज की विज़ेई वास्तों में मेरी विज़ेई न थी वो तो मेरी पराज़ेई थी मैं कुमारगिरी से प्रैम करने लग गई हूँ मुझे ऐसा अनुभो होता है मानो मेरा और कुमारगिरी का युग युगांतर का संबंध है श्वेतांक बीज़गुप्त ने कशु ना कहे तो ही बीज़गुप्त समझी चुक्या शे एक कह छे चित्रलेखा अने कुमारगिरी नो एक मेंगना जीवन मा आववो बन्ने माटे घातक छे दुर्भाग्य वश्ट दोनों ही एक दूसरे के जीवन में बिना जाने हुए अपनी अपनी साधनावों को ब्रष्ट करने के लिए अचानक आ गए है भगवान ही उनकी सहायता कर सकते है गणा दीवस पछी मौलती चित्रलेखा ने बिजगुप्त नई मलवानों कारण पूछे छे चित्रलेखा स्पष्ट शब्दों मा कई दे छे न आविशकी कारण के आववानी इच्छा जनोती थाती बिजगुप्त नी कल्पना वार नो आजवाब हतो एने जना गुस्स आवे छे पंच्छताई एविनीत भावे कारण पूछे छे चित्रलेखा नो जवाब छे ये परिवर्तनशील संसार में किसी भी चीज का बदल जाना स्वाबाविक नहीं है आ सामडी बिजगुप्त स्तब्द रही जाए छे इना थी अनायास पुछाई जाए छे तो फिर समझ लो कि चित्रलेखा का प्रेम बदल गया है बदल सकता है चित्रलेखा थी बोलता तो बुलाई गरूत एविनी जगुप्त ने आश्वासन आपे छे पोतानों प्रेम नहीं बदलाई एहु कहे छे पर तु साथे पोतानी माननेता जाहर करता कहे छे मैं ये मानती हूँ और उसे ठीक भी समझती हूँ कि प्रेम परिवर्तन शील है प्रकुती का नियम परिवर्तन है प्रेम उसी प्रकुती का एक भाव है तो वो भी बदल सकता है वाद कडवी हती और साची हती बीजगुप्त ने छिला थोड़ा समय थी बनने वच्चे अंतर वधी रहु हतु ये समझातो तो पन बीजगुप्त दलिल करता कहेचे जित्र लेखा तुम भूलती हो प्रेम का संबंद आत्मा से है, प्रकृती से नहीं जिस वस्तु का प्रकृती से संबंद है, वह वासना है प्रेम आत्मा से होता है, शरीर से नहीं परिवर्थन प्रकृती का नियम है, आत्मा का नियम नहीं है आत्मा का संबंद अमर है चित्र लेखानी तर्क करवानी शक्ति जो चानक्य अने कुमारगीरी ने हमफावी शक्ति होई तो ये बीज गुप्त ने जवाब आपिच शक्ति एक कहे छे आत्मा और जन्मा है इसलिए अमर है पर प्रेम तो और जन्मा नहीं है चित्र लिखा नी वधी गयली तर्क शक्ती सामें पाचो पड़ी रहलो बीज गुप्त कई देशे उनमाज और ग्णान में जो भेद है वही वासना और प्रेम में है उनमाज अस्थाई होता है और ग्णान स्थाई होता है ए पॉल्पूर्ती चित्र लेखा पोताना तर्कने विराम आपेशे। बीज गुप्तनी दलील स्रिकार्ती होई एम दलील नथी कार्ती। जोके चित्र लेखा जेटला तर्क लड़ावे छे ए लेखके उछीना आपे लावोई एवु वाचकने लागे। एने प्रेमनी अनेक वार व्याख्या करी अने दरेक वार एने पोतानों पाछनों निर्ने खोटों लाईगे। एनू व्यक्तित्व, एनू रूप, एनी दलीलों बद्धू लेखक कहेत्ते हों एनू पोतीकु जहने के कशुद्ने। आ नवल्गतानी सउथी मोटी मर्यादा आज छे। लगभग दलीलों लेखक तरफ्थी आवती होई एहू लागे छे। बीजगुप्त सिवाई नू एकेई पात्र सात्त्यती नथी वर्त्तू। चित्र लेखा के कुमार गिरी बन्ने नू वर्तन वारे वारे बदलातू नहों छे। सामन्त बृत्युन जै शास्त्रोक्त विधी थी अमें बन्ने नथी जोडाया पण स्त्री अने पुरुष ना चीरस्थाई संबंध ने तो विवाह काया छे। बे जुगप्त चित्रलेखा सिवाई नी विजी कोई स्त्री साथे संबंध बादवा तैयार नथी। यशोधरा जेवी सुन्दरी यशोधरासी पत्नी मिलना असंबव है। चित्रलेखा प्रत्य जेने राग जन्मी तुक्यो छे छताजे दंब आचरी रहा छे ते कुमार गिरी मृत्यों जैने कहे छे यशोधरा के लिए बीजगुप्त से अच्छा वर तुमको नहीं मिलेगा। चित्रलेखा साथे रहे तो बीजगुप्त ना संता नो इना वारसदार न गणाए। पण बीजगुप्त आवात नो कदी विचार करो जनो तो। मृत्यों जैना कई बतायवा पच्छी पण इना मत्या वात महत्वनी न थी। आओ मनुष्यच नवलकथा ना अंते करो एवो सर्वस्वनो त्याग क एज उचीत एवो मृत्यों जैने समझावेचे। बीजगुप्त को सुखी बनाना मेरा कर्तव यहे। उसे मुक्त कर देना ही मेरा महान त्याग होगा और उसके जीवन का सार्थक बनाना होगा। बीजगुप्त ने छोडवानो निर्णै करती चित्र लेखा। अकिकते कु बीजगुप्त एकलो पड़ेलो बीजगुप्त श्वेतांक और यशोदराने लईने काशी जतोरेशे। अने त्या श्वेतांक और यशोदरा वच्चे नो प्रयम जोई अने बीजगुप्त मुरुत्यों जैने विननती करेशे कि तमे श्वेतांक ने पर्णाव। पन श् सामन्त नथी विजुगुप्त पोतानू सर्वस्व संपत्ती सामन्त पत बद्धुज एने आपी आने पोते निकली पोड़ेशे अकिंचन थाई रे वाईवव विलास छोड़ीने आवेली जित्र लेखाने स्विकार्वा कुमार गिरी तैयार नथी एनो एकच जवाब छे तुम्हें दिक्षा देने का अर्थ है गिरना नीचे गिरना मैं तुम्हें जानता हूँ और मैं अपने आपको भी जानता हूँ तुम्हें उपर उठाना कठीन है स्वयम नीचे गिरना सरल है तुम आई क्यम आवी एनो साच्चो जवाब आप चित्र लेखा कई देशे मैं तुम्हें प्रेम करने आईगू कुमार गीरी गणी दलीलो पची अने खास्तो एना शिष्य विशाल देवना हास्यती क्रोधीत थाई चित्र लेखा ने पोतानी कुटीर मा राखवा तयार थाई आईशे जो के के छे एसा मालूम होने लगता है कि जैसे कि मैं आग से खेलने जा रहा हूँ चित्र लेखा ने आश्वस्त करे छे वाचक ने चित्र लेखा नो कुमार गीरी माटे नो प्रेम मिलकुल समझातो नथी बीजगुप्त ने यशोधरा गमी छे नो संदर्य लोग भावनों छे परतो पोते चित्र लेखा ने चाहे छे चित्र लेखा साथे भले वीवानोता थाया पांट ए एनी पतनी जहती बीजगुप्त ने खबर छे कि पोते चित्रलेखा सिवाए बिजा कोई ने परणी शक्या है नथी बीजगुप्त ने समझाओता चित्रलेखा कहे छे मैं तुमसे सदा प्रेम करती रहूंगी तुम यशोद रासे विवाह करो बीजगुप्त ने परणी चाहती हो या बीजगुप्त को और या अपने आपको चित्रलेखा स्पष्ट छे अबाबते कैम पुरुष बेपत्नी ने परणी करी शके तो स्त्रीशू बेपुरुष ने कैम न चाही शके एक कुमार गिरीने सदियारो आपता काई चे हुँ तमने नथी छेतर ती शक्य छे के हुँ कांतो मने छेतरो छू अथवा तो हुँ बीजगुप्त ने छेतरो छू आपणने सतत चित्र लेखाना व्यक्तितो माटे प्रश्णों सता जरिवाना रूप गून डापण मा पूरी छे जिन्नी सामे चानक क्या हारी जाए चित्र लेखानी दलीलो थी एच कुमार गिरीने पन हरावी शके प्रेम तो एक साथे था युँ श्वेतांक ने कहे औने पाची पोते कुमार गिरीना प्रेम माँ पड़े कुमार गिरी एना तरम आकर्शाए एटले हवे एने पाचो बीजगुप्त यादावे खरेखर प्रेम तत्व एटले शू एचीत्र लेखा समझे छे खरी बेजगुप्त यशोद्राने परणी गयो एव जुठानों कुमार गिरीने समबलावे अने ए तरतनी खणे कुमार गिरीने समर्पित्थाई जाए बस अट्रोज विश्वास बेजगुप्त नथी परणों एव जाणे एटले वड़ी पाछी एक कुमार गिरीने तिरस्कार एने बांडे चित्र लेखानों साचोग खरेखरू व्यक्तित्व कहो प्रतापी ते जस्वी विदुशी के वारे वारे पगे पड़ती मन बदलती सामान्य कुमार गिरी दुनियानी नजरे योगी छे पन चित्र लेखा सामे तो एनों योगी पणों हवा थाई गव छे एने साकार नी उपासनानी रड लागी छे पन चित्र लेखा नजीक आवता कुमार गिरीने डारती हो यब कहे छे क्या तु ये नहीं जानते हो कि जिस पर तुम शासन करना चाहते हो तुमने अपने को उसका दास बना लिया है कुमारगिरी करो स्वरे कहे छे मैं तुमसे प्रैम करता हूँ पन्चित्रलेखाईनी वात ने हसी काड़े छे प्रकृती ने स्ट्री को शासन करने के लिए नहीं बनाया है स्ट्री शासीत होने के लिए बनाई गई है आत्मसमरपण करने के लिए स्ट्री अपने से निर्वल मनुष्य से प्रैम नहीं कर सकती जिस मनुष्य पर उसने आधिवत्य जमा लिया वह मनुष्य उसके प्रेम का अधिकारी हो यह नहीं सकता स्त्री उसी मनुष्य से प्रेम कर सकती है जो उस पर विजय पा सके जो उस पर आधिवत्य जमा सके यहां तो मैं स्वामी नी हूँ और तुम दास हो मैंने तुम पर आधिपत्य जमा लिया है, तुमने आत्म समर्पन कर दिया है, अब किस बल पर तुम मेरा प्रेम चाहते हो? चित्र लेखा नी आ आखे आखी वाद लेखक नी पुरुष प्रधान मानसिक्ता नी उपज छे, समग्रव नवल कथा मा स्त्री एटले अंधकार, गर्ता मा पाड़नार, ब्रह्म फिलावनार, एवाज उल्लेखो स्त्री साथे थाला छे, अने स्त्री उपर पुरुष शासन क पर तो जिस्त्री ने गमे, आवी चगलवी गमे एवी कल्पना पुरुष शोज करी शक है, कुमारगिरी ने जवादे तो पोते विजई को ना पर मेड़े, चित्र लेखाय ने कहे चे, योगी, तुमें मेरे उपर विजई नहीं पाना है, तुमें अपने उपर विजई प कुमारगिरी नी विननती ने कारणे थोड़ो समय रोकाई जती चित्र लेखानी माया मा थी, कुमारगिरी छोटी शक्ता न थी, कोई पन रीते हवे एमने चित्र लेखाने हराब भी हती, ए विजई गुप्त ना यशोदरा साथे काशी जवा विशे मेहनू मारे छे, ते मन प्रेम करवा माटे वीजगुप्त ने छोड़े लो, तुमने वासना के आवेश में आकर पवित्र प्रेम को ठुकरा दिया था, तूशू माने चे वीजगुप्त हजुपन तने स्विकार शे, जो तो यहों मानती होई तो इतारी भूल शे, तुमारे वीश के प्रभाव को दूर करने वाला अमरुत अब वीजगुप्त को मिल गया है, कुमारगिरी नो चित्रलेखा साथे नो आलामबो समवाद, मने तो हिंदी फिलम नो कोई विलन बोलतो है ने ओड लाग, अमा कोई जग्या ये कुमारगिरी योगी होई ये उलाग तू न थी, चित्रलेखा नी नीराशामों फाइद उठावता कुमारगिरी स्वर पल्टो करी, कौमल अवाजे ये ने कहे चे, तू जानती हो, मैं तुमसे प्रेम करता हूं, बीजगुप्ते पोता ने छोड़ी दी ये समाचारे चित्रलेखा पोता नी जातने समर्पित करी दे, ये ना व्यक्तित्व, ये ना प्रेम अने ये ना विश्वास माटे आपड़ा माटे प्रश्नार्चीन मुक्वा जिवु लागे। कोई पात्र ने जाने के पोतीकु व्यक्तित वज नथी, ये दार्शनिक वातो आ पात्रों करे छे एपड़ लेखके उच्छी नी आपे लेशे, एके पात्रों नो आवी वातों करी शके एवु गजू लेखक गडिद नथी शेक्या, आलेखिद नथी शेक्या, आ सव उच अच्छीनी फिल्सुफी उच्छीना शब्दों मा व्यक्त करता होई एवु लागे। दलीलुना स्तरे रईजती आदार्शनिकता पात्रों पाम्या होई पचावी होई एवु भावक ने कोई जग्याई प्रती थतु नथी। बेज गुप्तना विलासी होवा छता एना त्यागने कारणे एनू पात्र बावक ने मुठी उचेरू लागे छे। कुमारगिरी कहवाता योगी छे असलमा भोगी छे एवु पाम्तो लेखक बावक लेखक के आपेला अंत साथे पन साहमत थाई शक्तो नथी। कृती ने जानेके पुर्वनिर्धारी तारणो तरफ लई जवाय वोई एवु स्पष्ट पने समझायी छे। पाप पुण्य, सुख दुख, राग विराग, प्रेम वासना चिवा द्वंद्व उभाकरी। पात्रोना माध्यमती लेखक पोताने अभिप्रेत विचारो रिच्सरना ठालवेश। पात्रोना तारकिक समवादो द्वारा, गुरुशिष्यना समवादो द्वारा, पात्रोना अंतर द्वंद्व द्वारा, अने लेखकना सीधा प्रवेश द्वारा अई विचारो प्रगट थाया छे। विचारो नों भारण कृती मां एक करता वधारे वार शिथिलता लावेश। लेखक पोतानी पुर्वा निर्धारीत पाप पुण्यनी विभावना प्रतिपादित करवामां सफल नथी थाया। विशाल देव कुमार गिरी ना स्खलंग नों साक्षी छे। एनी सामे ए वक्त्र नजरे जुए छे हसे पन छे। अने छता अंते जे तारं रजु करे ए कोई रिते गड़े उपतरतू न थी। श्वेतांक पर बीजगुप्त ना अनहत उपकार छे। अने इना कारणे ए यशुदराने परनी शेक्टो छे। इटले गुरु ना कुछवा परे कहे छे। बीजगुप्त देवता है। संसार में वे त्याग की प्रति मूर्ती है। और कुमार गिरी पशु है। वह अपन है। बीजगुप्त वासना का दास है। उसका जीवन संसार के गुरुणीद भोग विलास में है। वह पापी है। हकीकते श्वेतांक चित्रलेखा ने कारणे बेवनों मुल्यांकन करी शके। पन विशाल देव ने तो बीजगुप्त नों कोई अनुबवज ना थी। एन गुरु अन्ते कहिशे तमारा बन्ने नों शिक्षन पुरुत है। मारी पासिती छेलो पाठ बनता जाओ। संसार में पाप जैसा कुछ भी नहीं है। वह केवल मनुष्य के दृस्टिक ओन की वीशमता का दूसरा नाम है। जो कुछ मनुष्य करता है वह उसके स्वभाव क अनुकुल होता है और स्वभाव प्रकृतिक है। मनुष्य अपना स्वामी नहीं है, वह परिस्थित्यों का दास है, वीवश है, करता नहीं है, वह केवल साधन है। फिर पुण्य और पाप कैसा? संसार में इसलिए पाप की परिभाशा नहीं हो सकी। और न तो हो सकती हमना पाप करते हैं, हमना पुण्य करते हैं, हम केवल वही करते हैं, जो हमें परिस्तिती वश करना पड़ता है। बीज गुप्त अखी नवल गथामा कशे परिस्तिती नो दास लागे छे खरो। श्वेतांक माटे सगलू त्यागे धन, पद, सत्ता, राग, सर्वस्व त्यागी निकली जनार बीज गुप्त कोई जग्याए नवल गथामा परिस्तिती नो दास लागतो न थी। ए बले योगी न थी, पण विवेक बुद्धी थी, एकत स्त्री प्रत्य ना प्रेम थी, मौलिक विचार ना थी, त्याग थी, योगी नी कक्षाये ए पहुची शेक्यो छे। लेखके बले पोता नी पुर्वधारना पात्र पर लादी, पन बीज गुप्त नो पात्र लेखक नी पुर्वधारना थी, जुदी रिते वर्ते शे। दरेक दुरस्तिये बीज गुप्त कुमार गिरिती चड़ियातो पुर्वार थाई शे। स्त्री प्रत्यना प्रेम, आदर बाबते, श्वेतांक ने एनो प्रेम अपावा सर्वस्वत्यागवा बाबते, अंते चित्र लिखाने फरीवार स्वीकारवा बाबते, बीज गुप्त सवायो मनुष्य पुर्वार थाये छे। अने परणवा माटे मानस करीशनके एना करता वधू बीज गुप्ते करू छे, अने एना व्यक्तित्वनी आ उदारता वाचक ने स्पर्षी जाये छे। अने फिल्सुफी चर्चाना स्तरे रही गई छे, ए नतो कोई पात्रना विचार वर्तन माथी उतकरान थाये छे, नतो समगर कृती माथी उतकरान थाये छे। आपने आ नवलकथाने लोकप्रिय चोकस कही शक्ये। परतु एने प्रशीष्ट के श्रेष्ट नवलकथा के नारावो साथे मुतो सम्मत नहीं थाओ। आपनने परिचीत फिलसूफी अई ठासी ठासी न बरी छे, एटले भाषा पन खासी सुत्त्रा तमक वनी गई छे। लेखक ना द्रस्टिकोन मुझव मनुष्य परिस्थितिनो दास छे, स्वामी न थी, हकी कते आ वात लेखक ना मनमा पड़ी छे, अने कृतिना अन्ते M ने एसित्ध करवी छे, पची बले ने बेजगुप्त कुमार गिरी के चित्रलेखाना पात्रों नु वर्तन के लक्ष यमना पात्रों ने निश्क्री अने निश्प्राण बनावी दे छे, गोपालराई लखे छे, भगवती बाबु के उपन्यासों को सर्जनात्मक द्रस्टी से कमजोर बनाने वाली चीज, उसका व्यावसाईक द्रस्टिकोन भी है, वेपारी द्रस्टी, कथा में सस्ती पुर्प में इस्तेमाल करते हैं, शिर्क और भाषा के स्तर पर भी भगवती बाबु के उपन्यास प्रभुद्ध पाठक को संतोष नहीं दे पाते, चित्रलेखा बाबते मने श्री गोपाल राई साथे पूरे पूरा सम्मत थावानू गम, बले लोकप्रिय होई, पड़ा प्रशिष्ट कई शकाशे नहीं, लेख के उधार आपेली फिलसुफी ना बार थी, शित्थील बनी जती, एवी एक लोकप्रिय नवल कथाचे चित्रलेखा, अस्तु